सेलो फ्रेंट्स वेलकम बाग टो जी के परिंस अकडमी तो आज किस वीडियो में नया वीडियो श्टार्ट करेंगा और इसमें आगर हम बात करें तो यूपी ट्रिपलेसी पेट दो जाद तेज का जो पेपर होने वाला है उसके बारे में देखेंगे पहला क्लास होगा जो क सामान अध्यान घटना चक्र के दौरा जो निकाला गया है प्रशन है अगर हम बात करें तो देखें इसमें कौन कौन से पाक सामगे तो से लेबस के अनुसार भाते इस इस था इसके लावा भाते सम्मिधान भिज्ञान है गानित है हिंदी अंग्रेजी तरक सक्टी यानिकी रिजिनिंग की बात हो रही है और समसमाय की और सामान जाग रुखता इसके अलाओ आप अठिद गर्द्यांस ग्राप की ब्याक्या और तालिका से संब्दी कोईशन जो है पूछे जाते इसमें तो उसी के चरण में हम देखेंगे इसमें पहले सबसे पहले भारते के आंदोलन जो स्टार्ट होता है वो अठारा सो पचासी जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी बारते राश्टे कांग्रेस की तब से माना जाता है तो वहीं से स्टार्ट करेंगे इसके बाद आजादी तक जो है उसको हम डेटियल में एक तरफ से सीरियल वाई देखते चलेंगे तो चलिए सबसे पहले हम इसमें देख ले लेते हैं प्रमुक नारे कथन और बचन और उनसे सम्मझित महापुरसों के नाम किसने काउन सी चीज़े कही है तो पहला हूँ लिप्स इंडिया डाइज ये किसके दोरा कहा गया कथन है तो यह पनिजौला नहरू ने क कहा था चारे जहां से अच्छा हिंदो स्था हमारा यह मुहम्मद इकबाल द्वारा कहा है जिद्दिली चलो जहिंद का नारा जो सुबाश चंद्र बोश ने दिया था पूर्ण सुराध यह कहा गया था जवाला नहरू के द्वारा ठीके इसके लावब बिजई भी सुतिर जंगा प्यारा यह स्याम लाल गुप्ति के द्वारा जो है लिखित है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूगा सुबाश चंद्र बोश ने कहा था सामन कमीशन वापस जाओ यह लाला लाज पर आय ने कहा था सर्फ रोशी की तमन्न अभ हमारे दिल में यह परसाद बिसमिन ने कहा था सत्य में ओ जयते यह मुंड को इपनिसत से लिया गया है त्यक्ते लिखा हुआ है थे राम यह मातमा गांदी के दरा कागया है वंदे मात्रम बंकिंचंद चेटोड़ चींदर लिखितHH जनगन्ण भीन रबिन रन आठ टाइगोर के दरा लिखि था अब हम देखेंगे राष्ट्य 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 कांग्रेश की स्थापना उससे सम्मंधित अध्वेशन और उसके अध्धक्ष इन सभी चीजों को जो जो एक्जाम पॉइंट अभ्यू से इंपॉर्ट्ट्ट है और और यहां में बार-बार कुश्चन बनते हैं उन सभी को हम डिस्क्राइब ठीके सब्सक्राइब बंबई में इस तेजपाल संस्कृत विद्याले में आयजित किया गया था और उस समय पहले अधिवेशन बहत्तर प्रतिनितियों ने भाग लिया था इसके लावग परत्वेशन के अध्धक्षता किसे ने किया था तो वह थे डवलू सी बनर जी यानि की ब्योमेश चंद्र बनर जी इनका पूरा नाम है यह पहले अधिवेशन के इन्हों ने अध्धक्षता की थी और इसके पर्थम माहसच्चु जो है भारती रश्टे कां कांग्रेश को कहकर यह मजाग उड़ाया था कि यह सूच्छम दर्शी अल्प संख्यकों की संस्था यह किसके दोरा कहा गया है तो यह डफरिन ने कहा था ठीक है इसके बाद दूसरा अगले साल 1886 में और कलकत्ता में हुआ था और इसकी अधक्षिता किया था दादा भाई न इसके और यह 27 से 30 दिसंबर 1887 को मद्रास में संपन्न हुए तीसरे अधक्षण के अधक्षपत के लिए चुने गये थे तो यह भी बहुत बार इक्जाम में पूछा गया है इंपार्टन है याद रखेगा और भातिराश्ट का प्रथम निर्वाचित यूरोपी अधक्षपता में ब्रिटिस कमेट्री आप इंडिया की अस्थाबना की गई थी बातिराश्टे कांग्रेस ने था मुस्लिम लिग दोनों ने 1916 में जो है लखनव में अधिवेशन किया था और 1916 में जो है समझोता हुआ था लखनव समझोता या फिर उसे लखनव पाइक् 1916 में यह भी याद रिखेगा बहुत इंपॉटन्ट है जाम में पूछा जाता है ठीक है कांग्रेस के लखनव अधिवेशन 1916 की अधिक्षटा किसने किया था जब लखनव पैक्ट हुआ था लखनव समझोता हुआ था तब जो अधिक्षटा किया था अंबिका चरण पातिरश्टी कांग्रेस का लखनव अधिवेशन 1916 में जो है बाल गंगा था तिलग ने कहा था कि सुराज मेरा जम सिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर हूंगा तो यह कथन कभ कहा गया था तो 1916 में ही लखनव अधिवेशन में कहा था चन्व नीस सो में कर्जन ने कहा था ठीक है 1900 में भारत की सोतंता प्राप्त के बाद महत्मा गांधी ने भारतिय राष्टे कांग्रेस को समाथ करने का सुझाव दिया था लाड विलेंग्टिन ने जो है कांग्रेस के तीस वे अधिवेशन में भाग लिया था और इस दोरान वो मुंबई का क्या था गवर् सरोजनी नाइड़ू जो कि 1889 से लेकर उनिसों नुचास तक इनका जो है रहा था जीवनकाल यह प्रख्यात का वियत्री और राष्टवादी नेत्रे थी निस सो पचीस में जो कानपुर में अधिवेशन हुआ था भारतिय राष्टे कांग्रेस का बाद चाली सवा अधिक्ष रहे जब भारत सतंत हुआ तो उसमें कांग्रेस के अधिक्ष कौन थे जेवी किर्पलानी थे रवीद्र नाट्य गोर्द्वारा मुन रूप से बंगला में रचित और संगीत बद्द जो जनिगण मन हिंदी की संसकन को संभिधान सवाने भारत की राष्टिगा पासन तो 1912 में तत्यों बोधनी पत्रिका में भारत विधाता नामक सेर्शक में हुआ था ठीक है इसके लावा राष्ट्य गान का अंग्रेजी अनुबाद की बात तो 1919 में मार्निंग सौंग आफ इंडिया के नाम से प्रकासित किया गया था और इसे लगभग 52 सेकंड में जो है गाया जाता है तिलक ने अंतिम रूप से भाति राष्टे कांग्रेज के अमरिस सरदभेशन 1919 में भाग लिया था और 1907 में कांग्रेज के सूरत दभेशन में कांग्रेश नरम पनति और गरम पनति दो अलग-अलग गुटों में जो है विवागत हो गई तो यह कब ह मेहता थे और दादा भाई नोरोजी थे यह सब ही जो है नरम दल के प्रमुखनेता थे और उग्रवादी विचार धारा के चार प्रमुखनेताओं में से बाल गंगा धर्तिलक लाला लाजपत्राय विपिन चंद्रपाल और अरविंद घो साते हैं ठीक है लाल बाल पाल के ना की नाम से जाना जाता है अगला पॉइंट है लाला लाल पाल राजपत्राय ने जो है इटली के करांतकारी यह राश्विता है मैजनी उनके जीवन बिरते को पढ़ने के बाद उन्हें ने अपना राजनेति गुरु जो है माल लिया था वल्ला भाई पटेल को भारतिये वि महराष्ट में सीवाजी महसो और गड़पत पर आरम किये ताकि जनता में राष्ट सेवा की भावना जागे बाल गंगधर तिलक की एक अगस उनी सो भीस को मिर्ति के बाद उनकी अर्थी को मातमा गांधी के साथ मौलावना सौकत अली और डाक्टर सैफू दिन किचलू ने उठाया था तो दोनों नाम याद रिखेगा ठीक है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन पूंका के बारे में बात करेंगे तो ब्रिटिस सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के नेड़े की घोशला कर दिया था अब 1905-16 अक्टूबर को बंगाल विभाजन प्रभावी भी हो गया और इस दिन पूरे बंगाल में जो है सोक दिवसके रूम में मनाया गया रविंद्र नाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर बंगाल में इस दिन को राखी दिवसके रूम में मनाया गया बंगाल का विभाजन जो है लाड करजन जो की 1899-1905 में इसका कारकाल रहा था और इसके काल में 1905 में किया गया था ने इसके बाद अगर हम बात किने इसमें तो ब्रिक्राष्ट्यम के यह में बहात्ति क्लद दो इसके बाद है चत्हाइब ब्रिटिस्य पत्रिकार थे ऐच डब्लू नेविन Сам्हाईं जो कि सवभीस इंसी आंद्रिकार का Öres ऌइjangешь में नात के साथ मिलकर इंडियन सोसाइटी आप ओरियंटल आर्ट की अस्थापना किय다 और भारत के बैयोबि동ने ता जो है वो दादा भाई नौरो जी को लोग Lahdhah, 92.Go नौरोजी जो है पहले भारती ए distress स्पी और से फिंसबरी से ब्रोडी संसर्थ के सदस्थ चुने गए थे दाधा भाई नौरोजी पहले भारती ही किया था. 1997 में मुस्लिम रिख का अभार्शिक कर अभ्यसन गुद आफ बॉ सर कहाँ पर गर्णडर का राचि में खुड़ ता 2008 में अमरीशसेंद्क्र में हुड़ ता Korea 1908 में लंड़न मुस्लिम रिख की एक साखा अमिर अली किया था 1905 में करजन के अस्थान पर मिंटों को भारत का वायसरा नहुति किया गया और जान मार्ले ङो था उसको भारत का सच्वय बनाया गया और इस ने दोनों ने मिलकर एक अधिनियम लेकर आया जो भातिय परसथ अंहिँ शुनो के नाम से या मार्ले मिंटो सुधार 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट ने हमारा सर्वनास कर दिया है 1916 से 1922 तक का काल जो था वह इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के भी जो है मताय काका काल था 1916 में जो है तिलक ने सितंबर 1916 में एनिवेसंट ने अपनी अपनी होम रूल लीग की अस्थापना किया था यानि कि तिलक के द्वारा 1916 अपरेल 1916 में जो है इस्थापना किया था और सितंबर 1916 में एनिवेसंट ने जो है होम रूल लीग की अस्थापना की थी वेसंट ने पूछा गया है याद रखेगा और एनी बेसंट के द्वारा जो स्टापित लिए उसके सच्चु बनाया थे जार्ज अरुंडेल महंदास करमचंद काधी का जनम जो है यह हुआ था दो अक्टूबर 1898 को गुजरात के पूरबंदर नामकस्थान पर उनकी प्रारमख सिछा राज़कोट में हुआ मातमा गांधी की अलपाई यानी की 13 वर्स में ही कस्तूर्वा गांधी के साथ दिवा हो गया था करमचंद ग अठ journals चौरानवेमी में इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थि जो हे रहने लगे नहत्मागादी ने फीनिक्स और पर दधुबन डेशिधाफिट हे वहाँ पर 1904 में में आश्रव स्थाफित किया था गांधी जी के रामराज के यूगल सिधान्त थे गांधी जी ने लुई फिसर से सोयम कहा था कि मैं सच्चा समाजवादी हूँ मेरे समाजवाद कार्थ है सरवोद है ये गांधी जी का कतन है गांधी जी के समाजवाद में मार्सवाद की भी जलक मिलती है गांदी जी के सत्यागरा सिर्धांद में सत्यागरही का उदेश शत्र को पराजित करना नहीं बल्कि उसका प्रवत्न करके अपने उसे अपने अनकुल बनाना है गांदी जी 24 वर्ष की उम्र में 1893 में एक गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ला का मुकद्मन लड़ने के लिए दच्छे अफ्रीका यानि की डरबन गये थे मादमा गादी ने सरपथम 1901 में आवजित कांग्रेस के कलकत्ता अद्वेशन में भाग लिया था मादमा गादी ने विदेशी वस्त्रों को नश्ट करने के राष्ट्र के आत्मसम्मान से जोड़ते हुए कहा था कि विदेशी वस्त्रों की बरबादी ही उनकी सर्वत्तम विवहार है धर्म निर्पेच लेख़वों में गांधी वादी विचारदारा को थोरो रसकिन और अच्छड़ भी जिन्दा नहीं रह सकता वर्स उनिसु सत्रा और टॉठारा में गांधी जी ने तीन संघर्श के चंपारण अंदोलन के बिहार में एहंदाबाद और खेड़ा ये दोनों गुजरात में जो हिस्सा लिया था गांधी जी ने चंपारण तो था खेड़ा जो स्वास्थ रॉछ ने माहत्मा की उपाद ही जैदी थी मातमा गांधी को सर पथम राज़ पिता जो सुवास्थ चंद्र बोश ने कहा था ठीक है और नौवा खाली काल में प्यारे लाल माहत्मा गांधी के सच्च थे उनकी बहन डाक्र सुसीला नजर गांधी जी की वेक्ति चार्ल्स एंडूर्स जो है दीन बंद एंडूर्स जी ने कहा जाता है सेंट्रिस्टीबन काले दिल्ली में प्रद्यापक थे इसके बाद पॉइंट देखते हैं तो एंडूर्स वर्स 1925 से लेकर फरवरी 1918 में इंद्रनवराय दिवेदी गौरी संकर मिस्र मदन महनमाली के प्रियासों से यूपी किसानसभा की स्थापना हुई थी इसके बाद 1920 में बाबा राम चंद्र के प्रियासों से परताब गड़ में अवद किसान सभा का गठन किया गया और सहजाना सरस्थि जो थे बिहार प्रांथिय किसान सभा के संस्थापक रहे हैं तcía किसान सभा का अलगलग जगवों पर अलग-लग लोगों आ उसका उच्तापना किया उन्यस्यषक्ति बर्थक्र zuhaibl्नों अख्रम प्रांटिय किसान सभा करतिया गया और इसका धक्ष जो है स्वामी सहजानंद था महा सचु एंजी रंगा को बनाया गया तो यह भी याद रिखेगा और उनिस सो च्छी आलिस में बंगाल की प्रांते किसान सभात और ती भागा अंदोलन प्रारण किया गया था वी पी वाडिया के नित्रत में उनिस ओठारा मे मातमा गांदी ने किया था यह भी इंपॉर्टेंट रिखेगा ठीक है वारत में ट्रेट यूनियन कॉंग्रेस यानि अखिले भारतिये ट्रेट यूनियन कॉंग्रेस के इस्तापना एनम जोसी दौरा 31 अक्टूबर निस सो बीस में बंबई में किया गया था अखिले बारत कि इस्तापना उनिस सो निस में व्लादमीर इलीच लेनिन और रूसी पार्टी बोल्स से विख्योदारा किया था ठीक है ट्रेड यूनिन अंदोलन के किरांदकारी इस चनल का समय जो 1926 से 1949 तक माना जाता है 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना एनम राज ने किया था ठीक है इसलिए इस कानून को बिना वकील बिना अपील और बिना दलील का कानून कहा गया था इसके लावाद चैन्सवोर का कारकाल की बात लेगे तो 1916 से 1921 के कारकाल में 1919 में रोलेक्ट पारित हुआ था ठीक है तो उसमें वाइसराय कौन था चैन्सवोर था तेरा अप्रेल 1919 जलियावाला बाग नर संगार के खिर्दे विदार घटना के बाद रविंद्र रना टेगों ने बिटिस सरकार के द्वारा प्रदान किया गया नाई की उपाद वापस लोटा दिया था जलिया वाग हत्याकान के विरोज में संकरन नायर ने वाइसराय की क कोड़ी चलाए गए थी चलवाई गए थी जलियावाला बाग में ठीक है सरकान ने डायर के जो है सेवाओं के लिए उसे मान की तलवार उपाद दी मार्च 1940 में पंजाब के क्रांतकारी नेता थे उधम सिंग उन्होंने जलिया वाग के नरसंगार का बदा लेने के लिए इ जलियावाला बाग कब हुआ था उननीस सो उननीस में तो इतनी समय के बाद काफी समय के बाद जो है यह इसका बदला लिया गया था जलियावाला बाग नरसंगार 13 अपरेल 1929 पर कांग्रेस जान समीत की रिपोर्ट के रारूब में लिखने का कार मातमा गान्दी को सौपा दिल्ली को दिया जाता है दिल्ली में 1923 नूंबर 1929 को होने वाले खिलापत कमेटी के समयलन के अधजिता मातमा गान्दी को परदान किया गया था हकीम अजमल खान ने खिलापत अंदोलन के दोरान हाजिक अलमुल्क की पद्वी त्याग दी थी मुहमद अली जिन्ना जब वे राष्टवादी थे तब खिलापत अंदोलन को देश की सुतंता के अंदोलन से जोड़ने के बिरोधी थे उस्टंबर 1929 में अखिल भारतिय खिलापत कमेटी का गठं किया था सितमबर 1922 में कलगता में संपन भारतिय राष्टे कांग्रेस के विसे सद्वेशन मातमा ग गांदी जी द्वारा असायोग आंदरोन एक अगस्त उनिसो बीस और और असायो आंध metadata है dear प्रदार बल्लाबाई पटेल और जोहाला नहरू असवयोग आंदोलन के दोरान ही जो है और इसके इलावा राग्यंद प्रसाद उत्थे नियाले का विश्कार कर आंदोलों में कोट पड़े थे गांधी जी ने जो है असवयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्स के भीतर स सम्मान से सम्मान किया जिसे उन्होंने असवयोग आंदोलन में वापस कर दिया था जमनलाल बजाल ने अपनी राय बहादुर की उपादी जो है वापस कर दी थी चौरी चौरा कांड की वास्तिविक इस्तिती वास्तिविक थी जो थी वह चार फरोरी 1922 है ठीके चौरी कांग्रेस की बैठेंग में कांगर अंदुलन को अस्तिक्त करने करने डिया गया था असवयोग अंदुलन के दोरान रविंद्र ना टेगोर ने बिदेशी वस्तों को जलाए जाने को आप विवेकी या निश्ठर बरबादी कहा था ठीक है असवयोग अंदुलन निस्थ्ट बीस बाइश के दोरान कासी विद्ध्या पीट बनारस में उनीस सोफी इस में और जामिया मिलीय इस्वलाभ में वर्स नीस सोफीस में जो बाद में दिल्ली ले जायाए इस्थापित हुए इस सारे चीजी जो है असोग अंदुलन में ही स्थापित किये गए था सियर्दास इस दवरा में कांगरेस के द्दिशी था Carson aujourd जैनुरी 2023 में मोतिलाल नहरू के साथ सब्सक्राइब करति स्थापना इस्थापना ह Bunu स्थापना में किसका है तो मोतिलाल नहरू ने मिलकर किस बना गए थो बनाकर महासचीत वर्स 1925 में बिठल भाई पटेल का सेंटर लेजिश लेटू यानि केंद्रिय विधान मंडल और असेंबली का ध्यक्षे चुना जाना स्वराजियों के लिए महत्तपूर्ण उपलब दी थी चितरंजन दास को देश बंदू के नाम से जाना जाता था यह इंपॉर्टंट है याद रिखे लिए था चितरंजन दास ने कहा था स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए क्यों बर्गों के लिए नहीं है स्वाला दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी का बनाने का नेड़े मदर मोहनमाल विये तो था मोतिलाल लहरू ने लिया था और इसके इलावा जो कि जान साइमन की अद्धक्षिता में गटिस साइमन आयोग में खुल साथ सदस थे चुकि इसमें सभी सदस जो थे वो अंग्रेज थे कोई भारतियों सदस इसका नहीं तिसलिए भारतियों ने इसे स्वाइद कमेशन करके इसका बहिसका जोंगी जो एटले थे इस कमिशन में क्यादे स्रमिक दलके सरस के रूमें भी सामिक लाहर में साइमन कमिशन विरोधी जलुस का नेतरुत करते समय पुलिस के लार्टी चार्ज में लाला लाजपदराई गंभी रूप से खाहल हो गया थे और साइमन कमिशन 1927 के प्रत्यूत्तर में नहरु परट सथान पर बाद कई गई त også सबाय cricket धान ने मिलकर गिया था 2020 में कांगरस के हम्दाबाद के सियर्दाष चुने गया था कि उनके के जेल उनके जेल में होने के कारण हकीम अजमल खाने इस अद्वेशन के अत्रेश्चता की थी कांग्रेस कार समित दौराद दो जनौरी 1930 को अपनी बैठक में नेड़े लिया कि 26 जनौरी 1930 का दिन जो है पूर्ण सवराद का दिवस का दिन होगा तो तब प्रतेक वर 26 जनौरी को पूर्ण स्वधिंता दिवस के रूम में मनाया जाएगा मात्मा गाधी ने चब बारा मार्च 1930 को अपना परसित धिद्दांडी मार्च शुरुवात किया मात्मा गाधी ने स्वावरमती आसरम आहमदाबास से चुने हुए साथियों के साथ 17 गड़ा के लिए कूच किया 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद 6 अपरेल 1930 को डांडी में सांकेति रूप से नमक कानून भंग किया और इसे प्रकान नमक कानून तोड़कर उन्हें आपचारी रूप से सब ने अवक्या अंधुरुन का इसके लाव सबने अवग्या अंधुरुन के दोरां धर्शना नमक गवदाम पर कांग्रेस कारकरताओं के धावे से पूर महत्मा गांधी को पांच मई 1930 को गिरुपतार कर यहरवदा जेल भेज़ दिया गया था अब उनके अस्तान पर अबास तयब जी जो है अंधुरुन सबने अवग्या अंधुरुन के दोरां पेसावर में गड़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने चंदर सिंग गड़वाली के नेत्रत में निहत्ती वीड़ पर गोरी चलाने से इंकार कर दिया था सबने अवग्या अंधुरुन के दोरां मणीपुर की जंजातियों ने भी सक्रे भागेदारी निवाई निभाई दिखाई थी यहां पर जो है अंधुरुन करने तरत है पो जदोनांग और उसके पस्चाद जो हुंके पस्चाद नगा जंजात की महिला गांडुन लिए उ अखिले भारते च्वा च्वा गिरोधी लीकिया स्थापना की तो था हरिजन नहामक सब्ताहिक पत्रका जोह प्रकासन किया इसके बाद गांधी इर्विन समझोता हुआ जिस पर पेच में सरोजिन नाजडुन ने गांधी और इर्विन को दो माहत्मा की संक्यात दी थी गा नाच मार्स 1931 को संपन हुआ था ठीक है इर्विन के जीवनिकार एलन कैंबल जॉंसन ने गांधी इर्विन के समझोते में वात्मा गांधी के लावों को स्थानपना पुरुषकार कहा था 10 जून 1910 जून से लेकर 24 जून 1930 को साइमन कमिशन की रिपोर्ट प्रकासित हुई और राजनिति संगठों ने कमिशन की सिफार्सों को आज से विकार कर दिया था नॉम्मर 1930 में लंदन में पर्थम गोल में सम्मेलन बुलाया गया इस सम्मेलन में 89 भारते प्रत्मिधियों बाग लिए के थो कंग्रेस जूए परतम गॉल में समयलन भाग नहीं लिया था ठीके पर खोल में इंगलों इंडियन का प्रतिने केटी पॉल्ल में किया था व्यूर्म कउधेयों सामराद त्रण्चम किया था और किया था सास्सितम्बर 1931 से लेकर 1131 30 दख चले ती के रूम में हिस्सा लिया था और इनके लावा सरोजनी नाईडू मदन मोहनमालविये ने भी सम्मेलन में हिस्सा लिया था गांधी जी जो है समझता यानि कि जिसको दिल्ली समझता के नाम से जानते हैं यह मंजूरी देने के लिए सर्दार ब्लब भाई प्रस्ताव पारित किये थे कराचिय द्वेशन के द्धचिता जो है बल्ला भाई पटेल नीची था और कराचिय द्वेशन के कुछ लोगों के बिरोध करने पर गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधी वाद नहीं ठीक है यह पहला उसर था जब पूर्ण सुराज को कांग्रेस दो कराचिय द्वेशन को मातमा गांधी की द्योग प्रियता और सम्मान की प्राकाश्ठा माना है तोला अगस्त 1932 को रैंजर मैंग्डोनाल ने अपने सामपरदाइक अधिनिल्ड़ के घुसरा की जिसे सामपरदाइक पंचाक यानि कमिनल आवार्ड कहा गया गांधी जी ने में पहला आमरन अंसम 20 सितमबर 1932 को यारवादा जेल में रहते हुए ब्रेटिस प्रदान मंति रैंजर मैंग्डोनाल्ड के सामपरदाइक नेड़े के ब्रतु प्रारम किया था तो पहला आमरन अंसम जो हुआ था 1932 को कांधी जी के द्वारा किया था 24 सितमबर 1932 को उना स अंजयोता प्रहस्ताच्रित की हुआ तो सामपरदाइक अवार में प्रांति बिधान मंडल में दलितों के लिए सुरच्छी सीटों की संख्याइक आतरती जिसे पीन पूना पैट में बढ़ा कर 148 कर दिया गया था उसमें मादरास 30 सिंद सहीत बंबई 15 पंजाबाद विहा बाबु जग जीवन राम ने किया था कि आल इंडिया सेडूल कास्ट फेडरेशन की स्थापना डॉक्टर भीम राव मेटकर के द्वारा वर्स 1942 में किया था आल इंडिया डिप्रेस्ट क्लासेज एसूसीयेशन के स्थापना 1926 में में महत्मा गांदी कि निए निजीत नही एगला पॉइंट है जय प्रकास नरायन को लोक नायक के नाम से भी जाना जाता है ठीक है यह आदर ठीका 1935 के बारा सरकार अधिनियम के आदार पर फरोरी 1937 प्रांतिय विधान मंडलों के चुनाव हुए जिनमें कांग्रेस ने अपनी प्रतिद्धोंदी दलों का सफाय करते पांच प्रांतों में मद्रास, बिहार, मद्र प्रांत, संहित प्रांत और उडिशा में पूर्ण बहुमत प्राथ किया 1935 के अधिनियम के उप्रांत 1937 में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंग्लों का कारका रखा इसमा रहा था कांग्रेस मंत्रिमंग्लों के जो है त्याग पत्र देने की खुशी में जिन्ना द्वारा भारत की सभी मुसल्वानों से 22 दिसंबर दिन सुक्रुवार 1949 के दिन मुक्त दिवस मराने का आवाहन किया था ठीक है वर्स 1929 में कांग्रेस के हरिपूरा यानिकी गुजरात में जो पड़ता है वहां पे अधिवेशन में सुभाज चंद्रबोस जो है पहली वारत धक्ष बने थे ठीक है वर्स 1949 में जो है त्रीपूरी अधिवेशन हुआ था मत परदेश में और इसमें गांधी जी द्वारा समर्थित पट्टाव शीता रमया को पराजित किरके सुभाज चंद्रबोस कांग्रेस के दूशरी वारत धक्ष बने परंदु कार कांड़ी के गठन के प्रशन पर कां अंग्रेस के अधिश्यसा ताग पत्र के परशाथ सुभाज चंद्रबोस ने जो है पारवड ब्लाग की स्थापना की ते भी याद रिखेगा बटल समित का गठन 1927 में किया गया था और इसे भारते भी राज रियासर समित भी कहते हैं दिसंबर 1927 में अखिल भारते राज जनितिक संगर्थों के साथ है राष्टिये लक्षों के सामने रखने के लिए जानल नहरूपँ 1949 में भारत प्रजा मंडल यानि आल इंडिया स्टेटस पीपल्स का धिर्च चुना गया भारतिय संग्यों में अधिकांस रजवारों का विले जो है उनिस से तारिस में हुआ था पंद्रागर्स निस से तारिस तक सिवाई जूनागर्ज जमुकस्मिर तो था हैदराबाद को छोड़कर सभी रजवारे भारत में जो है सामिल हो गए तथा वर्थ 1948 के अंद तक इन तीनों रियास्तों को भी इसके लिए बाद होना पड़ा इसके बाद उनिस सो से ताल पाकिस्तान के कबाले कबाली आक्रापताओं को जो है भागाना प्रारम कर दिया इसके वाद यथावद समझावता उनिस से नॉमबर निस से तालिस को हैदराबाद रियासत और डुमिनियन आफ इंडिया के अमध्ध हस्ता च्रित हुआ था पिड़ लाड लिन लिथिगो ने जो है 17 अक्रूबर निस सो उन्तालिस को भारत के जर्मनी के विरुद यूद गरस्त गोसित के दिया गया था दुतिये बिशुदी एक सितमब निस सो उन्तालिस को जर्मनी के पोलेंड पर आकमर के साथ प्रारम हुआ जो कि छे वरसो पान के हिरोस्मा और नागा साकी पर अमेरिका द्वारा परमार बंब गिलाया जाने के बाद अगस्त उन्यसों पैतालिस में जाकर समाहत हुआ था ठीक है विश्टन चर्चिल जो थे वह तिर्टिये यह दुटिये विश्युद उन्यसों उन्तालिस उन्यसों पैतालिस के सब्सक्राइब के दोरान जो है बेटेंट के प्रधान में परियोग नाम से विद्रित अपने पंप्लेट में जो है सरप्रतम पाकिस्तान सब्सक्राइब का परियोग किया बाइस से चोबिस मार्ज उन्यसों चालिश तक मुस्लिम रिक का अद्वेसन लाहूर में हुआ और इसकी अद्वेसन था मुहमद अली जिन्दा ने किया था लाहूर अद्वेसन भारत से अलग हुए एक मुस्लिम राष्ट पाकिस्तान की मार्ट की इसके बाद सरजनी जबकि जिन्ना एक राजनितिक है ब्यक्तिगत सत्तिगरा की सुरुवात जो है यह सत्तर अक्टूबर 1940 को हुआ था बिनोवा भावे पर्थम सत्ताग रही थे और पंडिन जवालाल नहरू जो थे वह दूसरे सत्ताग रही बने थे मातमा गांधी ने किया था बिनोवा भावे द्वारा गांधी जी के आदर्सों के परचार के लिए सरबोदे समाज की इस्थापना किया गया था मातमा गांधी ने क्रिप्स्मिशन के प्रस्ताओं को उत्तर तिथिये चेक जो है संग्या दिया था यह मातमा गांधी के किरिप्समिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वारताकार जो थे पंडिजवाना निरो मौलाना आजात थे अब इसके बाद करांदकारी आंदरों ने उग्र राक्टवाद का उध्य होता है उसके बारे में देखेंगे पॉइंट टू पॉइंट तो वीडी सावरकर यानि बिनाएक दामदर सावरकर दारा 1899 में इस्थापित मित्र मेला ही वर्स 1904 में एक गुप्त सभा अभिनो भारत में परवर्दित हो गई जतिनरनात मुकरजी 1889 से लेकर 1915 तक ये बंगाल के करांदकारी थे जून 1897 में चापेकर बंदों ने पूना की प्लेक कमेटी के अध कि उद्धेस इसे अक्टूबर 1924 में यूवा गुप्रांदकारियों कानपुर में एक सम्मेजन बुलाया तता हुं हिंदुस्तान रिपप्लिकन एसोसीएशन नामक करांदकारी संकटन की अस्थापना की लिए ऑन रिप्लिकन एसोसीएशन की द्वारा 9-445 को उत्तर रेल से जाना जाता है ठीक है 15intage में चंसेकर आजाजाद के नतरत में डिल्ली के फिरोज साह कोडरला मैदान में हिंदुस्तान सोचलिक रिपब्लिकन ऐसोची सांङ्ब अपना किया हें हिंदुस्तान सोचलिक रिपब्लिकन एसो सीसेशन जो सफेंड परकंट अपरते आठ अपरल 1929 को केंद्रे विधान सवा में बंप थेका। 23 मार्च 1931 को भगत सिंग, राजगुरु और सुखदेव को फांसे दे दे गई थी। चटगाउं सास्त्रागार जो था धावे को समास्टरदा के नाम से परसित सूरिसेन न आजित किया था। सूरिसे ने बंगाल में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की इस्थापना की थी। लाहौर सड़ेंद केस के अंतरगर गिर्वतार जदिंदास ने जेल में राजनिती बंदी का दर्जा परदान करने के लिए भूखर्टाल किया था। 33 दिन की भूखर्टाल के बाद 13 सितंबर 1929 को उनकी मिर्थ होगे। निस्क्रिय विरोध के सिधान का प्रतिपादन अर्विंद गोष ने अपनी पुस्तक बंदे मात्रम में किया था। दिसंबर 1931 में बंगाल की दो स्कूली छात्रों सांती घोस और सुंती चोधरी ने जोए एक जिलातकारी को गोली मारकर उसकी अत्या कर दी। फरवरी 1932 में पीना दास ने दिच्छान समारों में उपाद गिरहन करने के समय बहुत नजदिक से गवर्नर पर गोली चलाई। भगाज सिंग ने कहा था आलोचना और सुतंतर चिंतन एक करांदकारी की दो विसे इस्ताय हैं। फरवरी 1905 में लंदन में सियाम जी किन्स बर्मा ने इंडियन होम रोल सिसाइटी के स्थापना की जिसे इंडिया हाउस के नाम से जाना जाता। गदर पार्टी के स्थापना अप्रेल 21 अप्रेल 1913 को पराधिन भारत को अंग्रेजों सुतंत करांदके उब्देश से किया गया था। गदर पार्टी का मुख्याले सैन फ्रेंसिसको अमेरिका में इस्तित है। राजा महेंद्र परताम ने अपने सहयोगी बरकतुल्ला के साथ पर्थम महायुद्ध के दोरान 1915 में काबल यानि अफगानिस्तान में भारत की पर्थम आस्ताई सरकार का कठन किया था। विकाजी रुस्तम कामा भारते किरांद की मा के रूम में विक्षा था। कामा गाटू प्रकर्ण जो था ये कनाड़ा की यात्रा निकलता जल्पोत था ठीके कामा गाटा मारू जिसके पर्थम प्रथम के दोरान भारत के घुरुदित सिंग ने किरायपन लेकर उस पर 376 यात्रियों को बैठा कर कनाड़ा के बंदरगा बैंकूवर की और प्रस्थ रश्टाचार कुपरशासन को दूर करने के लिए 1773 में का रेगलेटिंग आइक्ट पारिद किया और रेगलेटिंग एट 1773 की दोरा सर्पथम कलकता में एक सरवोच नियाले की स्थापना की इसमें एक मुख नियाधिस और तीन अन्य नियाधिसों की ब्यूस्था की गई को रद करने ता अपने नेड़ेओं को लागू करने का अधिकार भी दे दिया गया कानवाली जो थे जिला कलेक्टरों को अधिक सक्तसाली नहीं बने देना चाहते था अता उसने सक्तिके प्रिथक करों सिध्धान को अपनाया ठीक है इस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार अधिकार को यादि कि चाय वा चीन के साथ ब्यापार के अतरीग सब्सक्राइब कर दिया गया नुसले दोरह भारत में शिक्छा पर एक लाग रुपे वारसि खर्ज करने का प्राउधान भी किया गया चार्टर 673 जो है उसके तह ये कंपनी की सभी वाली जी गदिकार के दौरा ही कानून बनाने के लिए गौवर्नर जनरल के परिस्त में एक बीधी सद्स को चौथे सद्स के रूप में जो है समलिक किया गया फिर इसके बाद आता है ठारसोट ठाउन के भारा सरकार अधिया जो कि गौवर्नमेंट आफ इंडिया एक्ट ठारसोट ठाउन के नाम परिस्त के बादेश आधिक छे माह तक लागू रह सकते थे फिर अटारसोट एक्सट के भारते परसत अधियम के दौरा बाइसराय के परसत को कानून बनाने के सब्सक्राइब जिसके तहत लाड़ काइनिंग ने विभाग्या प्रणाली की सुरुवात की अब भारते परसत 1861 के दौरा ही कानून बनाने के लिए बाइसराय की कारकाली परसन में नियुन्तम छे और अधिक्तम बारह आत्रिक सदोस्यों की नुक्ति से उसका विस्तार किया गया बांबे मद्रास और कलकता उचन्याले के स्थापना ब्रिटी संसर दौरा 1861 के भारते उचन्याले अध गार्म किया था जिसे falar से नियुनिशन भी कहा जैता है उनेिएam नी सो शभीष में भारत में लोकसेवा आयूजा का प्रारं कराना 1950 के सम्धान के लागू होने के भास بदल कर नाम बदल संग कर दिया गया है भारत का अबरतमान सम्मयदानी ढहंचा बहुत कुछ 1935 के अधिनियम पर अधारी थे 1935 के वारे में जिवालाल Nehru ने कहा था एक कार है जिसमें ब्रेकह तो है पर इंजन नहीं है यह जोनलाल नहरू का कताना है बारते राष्टे कांग्रेश ने अपने लखनों दिवेशन में 1936 में बारते बारत सरकार अधिनियम 1935 को आज सिर्विकार कर दिया था इसके लाव पंडि जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र या दास्ता का आग्य तो वर्धा में जो है 6 जुलाई 6 से 14 जुलाई 1942 को कांग्रेश समित के बैटे में भारत छोड़ो नामक प्रस्ताव का प्रास किया गया और इसके दस्तिता ततकालिन कांग्रेस अधिक अभूल कलाम आजात नहीं किया था इसके बाद कुछ संसोधन हुआ उसमें और आठगेस 1942 को प्रस्ताव सिवकार कर लिया गया और भारत की स्वतनता संगर्ज के तहर जो अंग्रेजों के प्रादम करने की गोच्छा की गया आठगेस निसोग आलिज को बाति अखिले बाति कांग्रेस कमेटी की वैठेक में पंडिजॉनला नहरू द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पेस किया था जिसका सरदार बलभाई पटेल ने जो है समर्थन किया था इस प्रस्ताव का आलेक सोय मादमागाधी ने नहरू और आजात के साहर से बनाया था हिंदु महासभा कम्मिनिस्ट पार्टी आफ इंडिया यूनियन पार्टी आफ पंजाब और मुस्लिम लीग ने भारत छोड़ो आंधरों का समर्थन नहीं किया था ठीक है नवगेस तुनीस सो बैयालिस को भारत छोड़ों प्रारम हो गया और अंधरों प्रारम होते ही आपरेशन जीरो आवर किता है जो गांधी जी तता अन्य चोटी के कांग्रेस के नेताओं को गिरफतार कर लिया गया था गांधी जी को गिरफतार कर सरोंजनी नाइडू सहीत पूना के आगाख हां पैलेस में रखा गया था बारत छोड़ों मंबई के बीविन भागों में कांग्रेस का गप्ट रेडियो प्रसारं किया जाता था इस इसे मत्रा अधरास अमरीकी पत्रकार लुई फीसर ओंद्रकुंडे। भारत छोड़ो अंदलों के दोरां जैव प्रकास नराय ने जो हजारी बाग सेंटरल जेल में रफरार होकर जो भूमगत गत्विदियों को संगठित किया था ठीक है गांधी जी उस दिन ववतार यहां पेगंबर की प्रेरेख सक्ष्ट से प्रेरित होकर भासर दे रहे थे भारत छोड़ा तो अंदलन के एक महत्वपूंग इस्था क्या थी तो देश के कई इस्थानों पर सवनांतर सरकार की इस्थापना एक महत्वपूंग इस्था थी और अगर हम बाद में तो बल्या जिला जो अगस्त निसो बैल्य ने चित्तु पांड़े के नेतलों में 27 सरकार कर गठं़ किया गया तामलुक मिदनापूर मंगाल में Smm 1942 से लेकर अगस्त 1944 थग यहां की जाती है सरकार ने पूफान पीड़ू की साहतं लिए करकरम प्रारम कियाens Ngacos Psychви सथानुनिस फूर्प का निजिट के लेकर सबस्थ लंबे समय देर चलनेवाली सरकार थी प्रति सरकार के नाम से समनांदर सरकार की स्थापिक की गई इसके प्रमुख निदते वाईबी चौहान और नाना पार्टी बीमारी के आधार पर गांधी जी को छे में 1944 को रिहा कर दिया गया था कि विष्टन चर्चल ने गांधी जी की संब्ध में कहा कि जब हम हर जगा जीत रहें तो अपसे वक्त में कमबक्त बुड़े के सामने कैसे जग सकते हैं जो हमें ऐसा हमारा दोस्मन रहा है यह जब रिहाई हो रहे थी में गांदी जी की तब विष्टन चप्चिल ने इनके बारे में एक कथन कहा था नेताजी सुवास्चंद्र भोस का जनम जो हुआ था सुवास्चंद्र भोस को और किस ने किया था तो यह किया था तो यह किया था रवेंद्र नाट टाइगोर के दो रहा हुआ कि कि मात्मा गांदी ने सुवास्चंद्र भोस को देश-भक्तों का देश-भक्ति कहा था कि यह भी आद रखेगा तो कि साथा माइप्तें और कि वर्यक्ति आप हिंद फोज का पहली डिवीजन और उपचारी गठन सितंबर 942 हुआ था और कापटन महान सिंग इसके परतंद सेना पति बने थे इकीस सक्टुबर 943 को सुबाज चंदर बोज के निटर्ट में किया था तिक है कांग्रेस ने आजाद इंद फोज के बचाओ समिर्का गठन किया था जिसमें भूला भाई देसाई के नेतुरत में तेजबादर सब्पुरू के लाचनात कार्जू आसा फली और जोहाला नेहर जो प्रमोफोटीर थे कैबिनेट मिसन 24 मार्ज निसुच्छ को दिल्ली में आया था और इसके अध्धक्ष थे भारत मंत्री लाड़ पैथिक लारेंस को बनाया गया था ठीक है इसके लोग इसके अध्धक्ष तो जो थे वो भारत प्रदान देज लाड़ पैथिंग लारेंस थे और अध्धक्ष बोड़ आप्ट्रेट थे और एबी अलेगजंडर थे नोसेना मंत्री थे ठीक है कैबिनेट मिसन ने त्रीस त्रीस आसन बिवस्ता को सुझाया था कैब मेंबर सभी विवाग भारतिये दलो सदिस्य दारत वह धारण किये जाने थे मौलाना अबुलकलाम आज़ाद कैबिनेट मिसन के भारत आगमन के समय भारतिये राष्टे कांग्रेस के अद्वर्च थे ठीक है लियाकत अली सहीर जोई लीग के पांच सदस्यों को चबेश टूबर नियुसुच्यारिस को सरकार में मंती बनाया गया था जिसके कारण्ट तीन कांग्रेस सदस्य थे सदस्य अली जहीर सरज चंद्र भोस और सर सफाद एहमद खां को हटना पड़ा था इससे ठीग है इसके लावा 16 अगस्त 1946 की तिथी मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कारवाही दिवस से सुनाशित की गई कैविनेंट मिशन प्लान के अंतरगत सम्मिदान सभा का कठन किया गया कैविनेंट मिशन नियोजना के उनसाथ जुलाई 1946 में सम्मिदान सभा से चुनाव हुए और सम्मिदान सभा का पर्थम अधिवेशन 9 दिसंबर 1946 को हुआ जिसके आज ताही अधिक सथान अंसिना बनाएंगे ग्यारा दिसंबर 1946 को सम्मिदान सभा का दूसरी बैठक दिल्ली में से हुआ जब डाक्टर राजन परसाथ को अस्थाई अधिच जो ही निर्वासिक किया गया बिटिस स्यूप में जीवी माउल अलंकर वर्स निसुच्छ चालिस से निसुच्छ तक के अंधर लेजिस्डिटी असेंबली के अधिक भारत की सोतन्ता के समय किलेमेंट आर एटली ब्रितिस परदान मंत्री थे अब बिटेन के प्रदानमिद्री एटिली ने जोई इस परोरी उन्यूस से तालिस को हाउस आफ कामल्स में गोचरा की कि अंग्रेज जून उन्यूस से तालिस के पहले ही उत्तरदाई लोगों को सत्ता हस्तांतरी करने के बाद भारत छोटेंगे माउंट बेटन योजना आया था तीन जून उन्यूस से तालिस को इसके अनरूप बिटिस संसत दौरा जुलाई उन्यूस से तालिस में भारतिय स्वतनता अधनियम पारित किया गया जिसमें भारत और पाकिस्तान नामक दो डोमनियों की अस्थापना के लिए जो 15 अगस्त उ काने जी का यह सुझाओ था कि अंत्रिम सरकार पूर्ण रूप से लीग के नेता जिन्ना के हाथों सवत दी जाए जिसे भारत में संप्राइक दंग्वों को रोका जा सके पंदरा जून 1947 को जिसमें कांग्रेस महसमित ने जो है दिल्ली में भारत के विवाजन का प्रस्ताव से विक्रित किया उससमें कांग्रेस के अध्रिय कौंधिया चार जेवी किप्णाई चौदा पंदरा जून 1947 को संपन अखिल भारतिय कांग्रेस कमेटी के बैठेग में भारत विवाजन के विवाजन के विपक्ष में कान बहादुर खान अब्दुर्गफार खान जिन्हें सीमांत गादी के नाम से जाना जा था उन्हें मद्दान किया था डाक्टर सैफू द पंदरा जून 1947 में कांग्रेस कमेटी की बैठेग तरह विवाजन के प्रस्ताव पारित होने को राष्टबाद का संपरदायवाद के पक्ष में समर्पन के रूम में लिया था ठीक है और पंदरागश तो 1947 की मद्धर रात्र असेंबली केंद्री असेंबली में जन गड़म सब्सक्राइब करने के ब्रेटिस आसन की सबस्यादी के मात्तपूर अक्रवजी भारत का अब कुछ विवित चीजें जैसे कि आमार सोनार बंगला गीत की रचनाव 1905 में भंग भंग आर्दोलों के दोरान रविन ना ट्रगोर नी किया था भारत-बारती के लेखक हिंदी के प्रसिद्ध कभी के उपाद से विभुशित मैतली सरवन कुपता है इनके अनप्रमुख रचनाओ पंच्वटी और साकेत या सोधरा जैदरतवद आती है ठीक है कि पत्त्र पत्र का और जो है कि इसके बाद इसमें देखते हैं उनिसी सताप्ति में उडिसा अकाल अठरस चाचर सरसर ने भीवशाट रूप धारन किया और इस अकाल को जो है प्रकोव का समुद्र कहा गया ठीक है जीवी मावल अलंकर जो थे उनिसी सुच्छालिश में सेंट्र लेजिलेटल असंबली के अद्धेचे बने थे ऐसे पर्थम मज़त थे अद्धक्षे थे जिन्होंने आपचारी को भी प्याग कर गांधी टोपी पहन कर सद्धें की अध्यचता की गुरुदेव रभिंद्र ना टेगोर को महान प्रहर गांधी ने कहा था जैजवान जोगिसान का प्रशिद नारा बारत के बहुत पूर प्रदार मंत्री लालबाद रुसास्ति दिया था भारत फोड़ा अंदुलन जो कि नो अगस्ट उनिस्व बैलिस को प्रारम गवा था इसके समय वांत्मा गांधी ने कहा था कि आजा दे ह हमारी पहुंच के अंतरगत और हमें से कस्केर जो है पकड़ना चाहिए लाट नेहरू ने सुतंता के प्रश्चात यह का था कि प्रतेक व्वास तो प्रतेच्छा कर सकती है कि तो क्रिशी नहीं ठीक है जीवनी कार कौन थे फ्रेंक मौरस थे कराम था लाड़ मांट वेटन पंडित मदन मोहनमालवी द्वरा किया गया था पट्टा भी सीधा रमयाज प्रमुक राष्टबादित भारती राष्टे कांगरिस के सरकारी तियासकार थे वर्स 1929 में मद्ध में भारती सरकार ने भारती स्रम पर एक राजगी राजगी आयोग की नियुक्तिक है अब कु पत्रिका की बात करेंगे तो बाल दर्तिलग के दोरा जारी किया गया था अबुल कलाम आजाद ने इंडिया बिंस फ्रीडम जो लिखा था जालना लेड़ों ने दर्ट डिस्कबरी आफ इंडिया लिखा हुआ है एनिवेशन ने कामन बील पत्रिका का संपादन किया था लाला लागत पराई की है अनहापी इंडिया ठीक है इसके लावाद जे प्रकास नारान के दोरा लिखित टूवर्ड्स इस्ट्रेगल है फ्यूगोटे के दोरा स्प्रिंगिंग टाइगर यह लिखा गया है फिलिप्स टाल बार्ड दा अन अमेरिकन विट्नेस टू इंडि जैना योगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो जिम्सेट तक नहां मेर टर्णाइब जर्स हैं आपर जे लिखा गया है सुनिर गासकर कि प्रुस्तक का नाम एलॉर। Sat & duż बंगाल दुर्भिक ची जब आया था तो वह और सुनी सो तेटालिस में आया था सीथ युद्धकाल में जो है और जद्धुनाद बोस कलकता विस्विजाले के पथम असना तक थे अबुल कलाम आजाद देवबंद से संबंदि थे और उन्हेंने अलह नदवाह का प्रगासन किया था भारत में सरप्रथम केरल में 1997 में सामवाजी सरकार की इस्थापना हुई थी भारत के आर्थिक विकास पच्छी की भात जो सामराज वात दिवंगत हो चुका है अब फ्रांसी सी क्रामत 1789 में फ्रांस में हुआ था बारत के प्रथम पदामती पनिजाल जन नहरू की मिर्थू चौती पदावदी 1947-1992 तक इसके बाद 1932-1972 तक 1932-1994 तक हुए थे प्रामती और 1774 कोंकी मिर्थ थी जौना नहरू संसु स्दूस के रूम इलाहाबाद पूलपूर संसदीज छेटिर्टर का जो है प्रतिनिज़भी सब्सक्राइब करते थे में कारगिल भीवाद के दोरान भारत ने पाकिस्तान के विरुट सफल से ने कारवाई किती जिसे आपरेशन बीजे की संग्या दी गए थी भारत के भूदपुर प्रदामति स्वर्गे चाउधरी चरण सिंग ने स्मृति में 23 दिसंबर को जो है किर्शक दिवस मनाया जाता है पर्थम अखिल भारति सामाजवादी युवा कांग्रेश कलकत्ता यानि की 27 दिसंबर 1928 को यह संपन होगा था ठीक है और इस कांग्रेश के अधचिता किसी ने किया था अलिपूर सेंट्रल जेल कुलकाता में इस्तित है और इसकी स्थापना जो है वर्स 1906 में किया गया था हदराबाद रियासत में सैनिक कारवाही के दौरान आप्रेशन पोलो चलाया गया था पर्षिमंगाल राज्युका उपनाम से जाना जाता है ठीक है भर्तमान में सरबादी परचलित कलंडर जो है ग्रिगेरियन कलंडर है मदर ट्रेसा का जनम 1910 में हुआ था और 18 वर्स की अमर आयू में जो है इन्होंने एक मिशनरी की सदस्ता ग्रहन कर ले थी पांस सितंबर 1907 को मदर ट्रेसा के मिट्ट लंका की है देश डाउन इस्ट्रीट जो यह प्रिटिस्ट परदामंत्री के सरकारी आवास का नाम है जर्मनी अमेरिका प्रभावित परिश्मी जर्मनी में विभाजित कर दिया गया था जो 40 वर्स से अधिक समय के बाद 3 अक्टूबर 1990 को पुना एक एकिडित हुआ था च कागज का नेमार किया था ठीक है अब कुछ बैक्तियों के प्रमख लोग प्रिये नाम है उप नाम है यह सीमांत गांधी खान अब्दुल गफार खान को कहा जाता है राश्पिता मात्मागांधी को कहते हैं बापू मात्मागांधी को कहते हैं बयो बिर्दिप्रोस यह दाद देश बंद को आता है। का माहामना मळन महामन मालविय को कहा जाता है यह मुहमद बिन तुगल्व को कहते हैं मै नाभ डेश्टिणी यह निव प्लिएंबु नापार्ड के नाम से बिठ्यात्व हैं देश रंध डाक्टर राजएंथ कटिकर को का जाता है बावुजी जग्जीओन राम को भारत का नेपोलियन समुद्रगृत को कहते हैं व्यादंreno को सकले को माला बाइच को माला जाता है और काईद आजम मुऊंद तो यह था वबराल वीडियो जिसको लोगों ने देखा भात्य राश्टी आंदोरों का अगर वीडियो पसंद आदा तो लाइक करें चनल को सुस्क्राइब ने किया भी तो सुस्क्राइब करें साथ अपने दोस्तों में सेर भी करना मत भूलेगा ठीक है तो इस वीडियो को है साथ साथ इसका नेश्ट हम वीडियो जल्द ही लेकर आएंगे जो कि बहुत टापिक इंपर्टन टापिक होगा तो उसको भी देखना मत भूलेगा आज के लिए तना ही मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक लिए थाएंगे